हेलो जी, हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? बढ़िया मजे में। चलिए आप सबके लिए गुड न्यूज़ लेकर आ चुका हूँ। गुड न्यूज़ ये है कि आप चाहे टेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, ग्रेजुएशन में हो, पोस्ट ग्रेजुएशन में हो, सबके लिए टाटा कंपनी ने निकाली है scholarship, वो भी भर भर के, और इसकी लास्ट डेट भी पंद्रह नवंबर है। सब कुछ जानेंगे आज की अपनी इस वीडियो में, क्या है इसका pattern, how to apply, eligibilities क्या है, कैसे मिलेगी। और एक चीज़ बताऊं, आप कोई भी स्ट्रीम से पढ़ाई कर रहे हो, लाइक आप बीकॉम कर रहे हो, आप बीबीए कर रहे हो, आप बीसीए कर रहे हो, आप बीए कर रहे हो, you all are eligible, सबके सब यहाँ फॉर्म भर सकते हैं। तो भाई जितनी भी इंडिया की बड़ी कंपनीज है, एज you know always, चाहे टाटा हो, चाहे रिलायंस हो, चाहे आपका अडानी हो, या फिर आपकी और कोई कंपनी हो, सभी कंपनीज अपने प्रॉफिट का कुछ परसेंट जो है वो चैरिटी में या जो एनजीओज होते हैं उनमें यूज़ करती है, जिनके खुद के इनके एनजीओज बने हुए हैं। एक एनजीओ है जिसका नाम है TATA Capital Pankh. तो TATA Capital Pankh की तरफ से स्कॉलरशिप्स आ रही है, आप सब अप्लाई कर सकते हो। लिंक मैं इसका डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, वहां से जाके आप अप्लाई कर लीजिएगा। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन भी मैंने डिस्क्रिप्शन में जो पहला लिंक है उस पर डाली हुई है। अभी के लिए हम समझते हैं कि कैसे इसमें हमें अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी है। तो वीडियो को मिस ना करें, लास्ट तक देखें, और अगर ऐसी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि जब सबसे पहले कोई इंटर्नशिप्स, कोई स्कॉलरशिप्स, कोई जॉब अपॉर्चुनिटी आती है, Accounting Guruji सबसे पहले आपको प्रोवाइड कराएगा। एक कमेंट तो बनता है ना इस टाइम पे, लाइक भी कर देना। आज की वीडियो का लाइक एम रखते हैं थ्री थाउजेंड लाइक का, तो कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइक करें, थ्री थाउजेंड लाइक कंप्लीट करें। सबसे पहले आप देख सकते हो Tata Capital Pankh scholarship programme, इसमें eleventh class, twelfth class, general under graduate, diploma, polytechnic student, all can apply. यहाँ पर जो है आपकी जो फीस है, जो आपकी कॉलेज में फीस जा रही है, स्कूल्स में फीस जा रही है, वो यहाँ पर देंगे आपको। एट्टी परसेंट तक फीस आपकी कवर हो जाएगी यहाँ से, इनका कहना है। तो ये जो है देखो, दस हज़ार से बारह हज़ार तक आपको यहाँ पर स्कॉलरशिप्स मिल जाती है एवरी ईयर वगैरह मान के चलिएगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम जो बच्चे इलेवन ट्वेल्थ में है, लेकिन उससे पहले मैं बात करूँगा ग्रेजुएशन वालों की, क्योंकि मुझे पता है मेरे चैनल पे बीकॉम वाले बच्चे ज़्यादा है, ग्रेजुएशन वाले तो पहले उन्हीं की बात कर लेता हूँ, फिर जिन्हें स्किप करनी होगी वीडियो वो कर लेंगे, है ना। तो देखो, Tata Capital Punch scholar Pankh scholarship programme for general graduation and diploma. अगर आप कोई डिप्लोमा कर रहे हो, ग्रेजुएशन कर रहे हो, तो आप अप्लाई कर सकते हो, बट उसकी एक शर्त है कि आप रेगुलर हो, पहली बात। दूसरा, आप किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या ऑटोनोमस कॉलेज से ही कर रहे हो। पता लगे ऐसी यूनिवर्सिटी से पढ़ाई कर रहे हो जिसका कोई नामो निशान नहीं है, कहीं रजिस्ट्रेशन ही नहीं है यूजीसी में, तो एप्लीकेबल नहीं होगा। डिटेल पर चलते हैं। यहाँ पर लास्ट डेट की बात करें तो पंद्रह नवंबर लास्ट डेट है, यानी कि अभी स्टिल टाइम है काफ़ी, तो आपको फ़ायदा मिलेगा। एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं। स्टूडेंट जो कोई अंडर ग्रेजुएशन डिग्री कोर्स कर रहा है, such as B Com, BSc, BA and any more, कोई भी, या डिप्लोमा या पॉलिटेक्निकल कोर्स, और किसी भी इंडिया की इंस्टीट्यूशन से कर रहा है, एप्लीकेंट्स के जो है 60 परसेंट मार्क्स होने चाहिए मार्क्स होने चाहिए जो उसकी पहली क्लास थी। सपोज आप बीकॉम के सेकेंड ईयर में हो तो फर्स्ट ईयर में आपके 60 परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर आप बीकॉम फर्स्ट ईयर में हो, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो ट्वेल्थ में आपके 60 परसेंट होने चाहिए। यानी कि आपकी जो आपकी अभी जो जी हाँ प्रीसीडिंग क्लास है, यानी कि जो प्रीवियस क्लास थी आपकी, उसमें आपके 60 परसेंट मार्क्स जो है वो होने चाहिए। एनुअल फैमिली इनकम जो है वो ढाई लाख से कम हो। मान लीजिए आपके फादर मदर अगर दोनों काम करते हैं, फादर काम करते हैं, तो उनकी इनकम जो अकाउंट में आती है, एक होता है कैश मिलती है उसे तो कोई भी नहीं देखता, जो अकाउंट में आती है वो ढाई लाख से कम होनी चाहिए। अगर सालाना इनकम है ढाई लाख से कम तो you can easily apply. Children of employee of Tata Capital budget are not eligible. अगर कोई टाटा कैपिटल में काम कर रहे हैं आपके पिताजी तो आप एलिजिबल नहीं हो। मतलब अगर इस कंपनी में टाटा की काम कर रहे हो, टाटा कैपिटल में, टाटा की भी बहुत सारी कंपनी है, सौ से ज़्यादा कंपनी है टाटा कैपिटल में, ठीक है। इंडियन नेशनल ओनली, अगर आप इंडिया के बाहर से इस वीडियो को देख रहे हो तो you are not eligible, only Indians can apply, ठीक है। Open for Indian nationals only, ठीक है। बेनिफिट्स क्या है, 80 परसेंट जो ट्यूशन फीस है आपकी बारह हज़ार रुपये तक वो आपकी जो है कम हो जाएगी, आपको पेड कर देंगे। मान लो आपकी फीस दस हज़ार रुपये है तो 80 परसेंट फीस आपकी जितनी होगी वो हो जाएगी। अगर आपकी फीस बीस हज़ार रुपये जा रही है तो उसका 80 परसेंट बैठेगा सोलह हज़ार, तो ऐसे में आपको बारह हज़ार मिलेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो उसके अलावा scholarship फंड जो है वो ट्यूशन फीस के अगेंस्ट है और कुछ नहीं है। डॉक्यूमेंट्स के लिए आधार कार्ड हो गया, फोटो होगी, इनकम टैक्स सर्टिफिकेट या फिफ्थ फॉर्म सिक्सटीन भर सकते हो, उसे अप्रूव करा लेना। कॉलेज आईडी कार्ड वगैरह लग सकता है, फीस रिसिप्ट लगेगी आपकी, जो फीस जमा करते हो उसकी रिसिप्ट संभाल के रखा करो, वो काम की चीज़ है। और अगर कास्ट सर्टिफिकेट है तो अगर एप्लीकेबल है कास्ट में आप आते हो ओबीसी एससी एसटी में तो वो भी आप लगा सकते हो, ठीक है। अप्लाई करने का अप्लाई पे जाओगे तो मैं पहले ही बता चुका हूँ कि ये जो वेबसाइट है बडी फॉर स्टडी पे आती है scholarship, ठीक है। पहले आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन करना होगा, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप यहाँ पे जो है डायरेक्ट यहीं से ही अप्लाई कर सकते हो। तो पहले रजिस्ट्रेशन कर लेना, फिर यहीं से ही अप्लाई कर लेना, ठीक है। वैसे मैं कोशिश करूँगा डायरेक्ट आपको इनकी scholarship का डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड करा दूँ, ठीक है, तो वहाँ से आप देख लीजिए। सेम वही ट्वेल्थ इलेवन ट्वेल्थ वालों के लिए है, सेम वही क्राइटेरिया है, कोई खास अलग नहीं है। यहाँ पर दस हज़ार रुपये तक आपको मिल सकते हैं। यहाँ पर अगर आप ट्वेल्थ में हो तो इलेवेंथ में आपके सिक्सटी परसेंट होनी चाहिए, अगर आप इलेवेंथ में हो तो टेंथ में आपके सिक्सटी परसेंट होने चाहिए, आप एलिजिबल हो जाते हो, ठीक है। तो ये थी पूरी पंद्रह नवंबर इसकी लास्ट डेट है, इजीली आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी के लिए टोल फ्री नंबर वगैरह सब आपको यहाँ पर दिख रहा है। तो गाइस ये अपॉर्चुनिटी है जो हर साल इन्हीं दिनों निकलती है। मुझे लगता है कि आप सबको अप्लाई कर देना चाहिए। अगर इसमें कोई बात बतानी रह गई हो या आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं और मेरी टीम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द उसका रिप्लाई करने की। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, ऐसी मोर वीडियोस के लिए सब्सक्राइब जरूर से करना। और अगर मुझसे बात करनी है पर्सनली तो ये मेरा Instagram है, ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में।